हेलो दोस्तों, welcome to Unblockchain. ये यूट्यूब चैनल मैंने बनाया है ताकि मैं आपको business, स्टार्टअप्स, ट्रेडिंग और investing इन सारी चीज़ों के बारे में अप टू डेट करता रहूँ। देखिए, मेरा एक्सपीरियंस है business में, stockmarket में भी पिछले पाँच से आठ सालों में। मैं भी एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ। मैं काफ़ी लंबे समय तक एक रिटेल ट्रेडर रहा हूँ। मैंने लॉसेस, प्रॉफिट सारे देखे हैं अपने हिस्ट्री में। और मेरा एक ऑब्जर्वेशन है कि रिटेल ट्रेडर्स को बहुत सारे यूट्यूब के बाबा वो बेवकूफ़ बनाते हैं, बताते हैं कि मुझे आज दस लाख का प्रॉफिट हुआ, फलाना ढिकाना बोलता है कि उसे बीस लाख का प्रॉफिट हुआ, लॉसेस कोई अपने शेयर नहीं करता। मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग जो ट्रू नॉलेज है, ट्रू विजडम है, उसके पीछे थोड़ा सा मेहनत करें। मैं आपका साथ दूंगा और मैं इतना इंश्योर करूंगा कि जो भी आप डिसीजंस लेंगे उसमें आपका रिस्क मिनिमम रहे और आप अपने पोजीशन साइज़ को एक अच्छे तरीके से ग्रो करें। देखिए, मार्केट में एक कहावत है, कहावत क्या, एक फैक्ट है कि 99.9% of the smart money it attracts all the wealth from the we can say poor money, the retail money. हमारे आपके जैसे जो छोटे-छोटे रिटेलर्स हैं उनके पास से सारा पैसा कैसे दुनिया के सबसे अच्छे कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स, सबसे बढ़िया machine learning data science experts, बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स, बड़े-बड़े institutional investors, F Is, D Is जो आप जानते हैं, इन सब के पास ये सारा पैसा चला जाता है। तो कुछ तो रीज़न होगा कि आप और हम छोटे रिटेलर्स लगातार लॉस करते जाएं। कुछ इस तरह से मार्केट की बनावट है और सारे बड़े लोग जिनके पास या तो पैसा बड़ा है या तो बुद्धि बड़ी है, ये लोग पैसा लगातार बनाते जाएं। और यहाँ पे कुछ हिडन एजेंडा नहीं है, यहाँ पे कोई चीटिंग नहीं है, सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट है। Stock market is one of the most, I can say the most transparent markets of the world. आप देखेंगे रियल एस्टेट में सपोज एक प्रॉपर्टी है एक करोड़ का, अगला उसे अगर बेचना चाहे, बोले कि एक करोड़ बीस लाख में बेचना चाहता हूँ, किसी और को वो बोलेगा एक करोड़ पचास लाख में बेचना चाहता हूँ, तो वहाँ कोई अंत नहीं है। इस तरह के जो डील्स होते हैं इनमें स्प्रेड्स बहुत ज़्यादा होता है, बिड और आस्क के बीच का स्प्रेड, ये भी मैं समझाऊंगा आप लोगों को धीरे-धीरे। एक सौदा होता है तो जो बोली लगाता है या फिर जो खरीदना चाहता है, जो बायर है, वो यदि एक करोड़ में खरीदना चाहता है, बट जो सेलर है वो कभी बीस लाख एक्स्ट्रा में बेचेगा, यानी एक करोड़ बीस लाख पे बेचेगा। दो दिन में उसे फिर लगेगा कि एक करोड़ चालीस लाख में मैं बेचना चाहता हूँ। तो वहाँ पे स्प्रेड बहुत ज़्यादा है बिड और आस्क इन दोनों के बीच में। stockmarket में ये फ़ायदा है कि सारी चीज़ें सामने हैं आपकी आंखों के सामने, मोस्टली मोस्टली उसमें भी मैं समझाऊँगा कि कहाँ पे प्रॉब्लम्स होते हैं। कुछ चीज़ें हिडन यहाँ भी हैं, ज़रूरी, ज़रूर हैं but mostly stock market is very very transparent. Market में आप अपना रिस्क रियल टाइम देख सकते हो, रिवॉर्ड रियल टाइम देख सकते हो। पाँच दिन आप ट्रेडिंग कर सकते हो। आपको पता है कि आप दुनिया में कहीं पे भी रहेंगे, you can monitor your positions, you can monitor your trades. तो ये फ्लेक्सिबिलिटी कोई और business या कोई और इन्वेस्टमेंट एकदम से नहीं दे सकता है। तो इस यूट्यूब चैनल के थ्रू हम ट्रेडिंग पूरा एंड टू एंड सीखेंगे, मार्केट्स का बिहेवियर देखेंगे और साथ में ग्लोबली business कैसे चल रहे हैं, उनका इम्पैक्ट इंडिया में किस तरह से हो रहा है, फॉरेन करेंसी, forex, गोल्ड, इन सारे जो कमोडिटीज़ और करेंसी का क्या इम्पैक्ट होता है मार्केट में, ये सारी चीज़ें हम यहाँ डिस्कस करेंगे। कोई बिग प्रोमिसेस नहीं, सिर्फ यहाँ ज्ञान की बातें होंगी, कोई ड्रामा नहीं होगा। और मैं ये चाहता हूँ कि आप एक ट्रस्टवर्दी एक दोस्त पाएँ मेरे थ्रू। और मैं चाहता हूँ कि मार्केट इंडिया में जितना उसका अभी इन्वॉल्वमेंट है हमारे देश में, पाँच से दस परसेंट के बीच में लोगों को एक्चुअली पता है मार्केट के बारे में, पता नहीं मतलब उतने लोग इन्वॉल्व है मार्केट में, है ना। और यही आप यूएस में या किसी फॉरेन कंट्री में, जनरली वेस्टर्न कंट्रीज़ में, स्पेशली यूके में और यूएस में आप देखेंगे तो तीस से चालीस परसेंट लोग मार्केट में डायरेक्टली इन्वॉल्व हैं, या तो म्यूचुअल फंड्स के थ्रू या तो बॉन्ड मार्केट में। और इंडिया में ये बहुत अभी कम है। फिर भी जब से जियो का इन्वॉल्वमेंट हुआ है और जब से इंडिया में एक, एक तरह से स्टार्टअप बूम चल रहा है, तो ये एक रीज़न है कि बहुत बड़ा यहाँ पे एक पोटेंशियल है। जब हमारा इंडियन मार्केट, इसमें लोगों का इन्वॉल्वमेंट सात या आठ परसेंट से तीस चालीस परसेंट तक होगा, तो आप देखिए अगले दस सालों में कितने हमारे आपके जैसे रिटेल ट्रेडर्स यहाँ पे इन्वॉल्व होंगे। और लोग कहीं सुनी बातों पे विश्वास करके मार्केट में आ जाते हैं। लोगों को बाइंग करने का भी एडवाइस तब दिया जाता है जब मार्केट टॉप पे रहता है। ठीक है, कोरोना के समय भी वही हुआ था। आप अगर चार्ट्स देखेंगे कोविड के समय तो लोगों को भर भर के इन्वेस्टमेंट करवाया गया था इस टाइम पे, इस टाइम पे भी। ठीक है, तो यही एक तरीका है कि कैसे जो रिटेल ट्रेडर्स हैं हमारे आपके जैसे, उनको इवन म्यूचुअल फंड्स के थ्रू भी स्कैम किया जाता है, उनको ट्रैप किया जाता है। और ये एक बहुत ही गलत चीज़ हो रहा है। मैं चाहता नहीं हूँ कि ये सारी चीज़ें कंटिन्यू हों। और देखिए, इन्वेस्ट करके या फिर स्विंग ट्रेडिंग करके पैसा बहुत अच्छे से बनाया जा सकता है। यहाँ पे उस तरह का इक्वेशन नहीं है कि कोई कमाएगा तो कोई गंवाएगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट या फिर इवन स्विंग ट्रेडिंग में math does not sum up एक इस तरीके से कि किसी का लॉस किसी का प्रॉफिट है, वहाँ सभी का एक तरह से प्रॉफिट है। आप हिस्टोरिकल चार्ट्स भी देखोगे तो इन्फ्लेशन को बहुत ही प्यारे तरीके से बीट किया गया है इतने इतने समय से लगातार। हमारा निफ्टी का भी चार्ट आप देख सकते हो यहाँ पे 1990 से आप देखोगे 214 रुपये से लगातार ये 19,000 तक आया है। तो पिछले 30 सालों में <clears throat> एनुअली 15 से 20 परसेंट के आसपास का ग्रोथ दिखा है आपको। तो ये चीज़ ही है ब्यूटी की, कि ब्यूटी Stock Market की। आप बिल्कुल इस पॉइंट को नोट करके रख सकते हो कि अगर थोड़ा सा भी आप में विजडम है, थोड़ा सा भी अगर आपको समझ है, तो एटलीस्ट आप मार्केट से जुड़े इस तरीके से रह सकते हो कि आप थोड़े से इन्वेस्टेड रहो। और वहाँ पे भी कैसे आप म्यूचुअल फंड के यूनिट्स एक ही डेट पे अगर यदि लेते हो, मंथली चार्ट के जगह अब अगर आप डेली चार्ट के टाइम फ्रेम में चले जाओगे और यहाँ देखो 27 जनवरी, सपोज 27 जनवरी को आप अपना एक म्यूचुअल फंड का एसआईपी कराते हो 27 तारीख को महीने के, ठीक है। ये एक क्लोजिंग ओपन होते साथ ही ये क्लोज हो गया नीचे रेड रेड कैंडल, और लगभग लगभग मार्केट ने 300 पॉइंट का एक डाउनफॉल दिया है यहाँ पे। सिमिलरली आप देखोगे कि सत्ताईस सत्ताईस फरवरी को भी एक रेड कैंडल बना है। तो आपके Stock Market में एसआईपी कटवाने के तुरंत बाद मार्केट अगर नीचे गिर रहा है तो आपको उसका बेनिफिट कैसे मिलेगा? तो हियर कम्स दी पिक्चर कि आप एक ही दिन में अपने म्यूचुअल फंड के सारे यूनिट्स मत डिडक्ट करवाओ। आप थोड़ा बहुत अगर चार्ट को देखने का, समझने का आप में अगर गुण है, आप में काबिलियत है, तो आप एसआईपी के चक्करों में ना पड़ के उतना ही अमाउंट, सपोज आप पाँच या दस हज़ार रुपये मंथ में आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, तो आप सत्ताईस तारीख को ही हर महीने फिक्स मत हो जाइए। आप थोड़ा बहुत चार्ट देखिए, आप दस हज़ार रुपये भले ही अपने डीमैट अकाउंट में डाल लीजिए, ये देख सकते हो कि लोकली पिछले दस पंद्रह दिन में कैसा ट्रेंड है। देखिए अभी मैं कैंडल स्टिक्स और चार्ट पैटर्न के बारे में आप लोगों को और ज़्यादा डेप्थ में बताऊंगा। अब सपोज़ किसी का सत्ताईस तारीख को एसआईपी कटने वाला है सपोज़, ठीक है, पच्चीस या सत्ताईस तारीख हो चुका है ऑलरेडी। अब इस पॉइंट पे देखिए, ये एक ब्रेकआउट देने वाला है। आप चार्ट को देखोगे तो ये अपना प्रीवियस लो जो एक यहाँ पे एक सपोर्ट जोन है क्रिएट हुआ है, उसको तोड़ ही रहा है। इंट्राडे में भी आपको ये उस दिन के चार्ट में दिखाई देगा कि market is about to close red. तो आप इस दिन मत घुसिए मार्केट में, रिजर्व करिए अपने दस रुपये को। आप थोड़ा वेट करिए, वेट करिए और लगभग लगभग जब आपको दिख रहा है कि मार्केट एक अच्छा सपोर्ट फिर से यहाँ पे ले रहा है, ठीक है, उस पॉइंट पे आप फिर से एंटर कर सकते हो। अपने पैसे आप थोड़े से बचा लोगे। आप इस पॉइंट पे एंटर यदि कर लेते तो यहाँ से यहाँ तक का जो लॉस है वो आपको दिखाई देगा। आप यही चीज़ जो है थोड़ा सा और टाइम करोगे और लगभग लगभग सेवनटीन सिक्स सिक्स फाइव के आसपास अगले दिन आप थोड़ा सा एक चार्ट को देख के यदि यहाँ पे आप एंट्री मारते हो तो फिर भी आपको म्यूचुअल फंड यूनिट आपको उतना लॉस नहीं देगा। और फ़ायदा इन छोटी-छोटी चीज़ों को आप लगातार करते जाएंगे तो देखिए लगभग पॉइंट सिक्स परसेंट आप अपने कैपिटल का बचा सकते हो, मतलब दस हज़ार रुपये का पॉइंट सिक्स परसेंट। अब आपको ये अमाउंट छोटा लगेगा, लेकिन ये प्रैक्टिस यदि आप लगातार करते जाओगे तो ये मैजिक के जैसा काम करता है। पावर ऑफ कंपाउंडिंग क्या होता है, कैसे आप अपने कैपिटल को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हो, मैं सारी चीज़ें कवर करूंगा। तो this video is just about the introduction, हम क्या करना चाहते हैं, हमारा मकसद क्या है, और मैं चाहता हूं कि मेरे एफर्ट्स के साथ आप भी जुड़े रहिए, बने रहिए। ये एक इंट्रोडक्शन वीडियो था। आगे आने वाले वीडियोस में हम मार्केट से ही पहले शुरुआत करेंगे, stockmarket से। मैं आप लोगों को चार्ट पैटर्न्स बताऊंगा और कोई ऐसी उम्मीद मत रखिए कि मैं दुनिया बदल दूंगा या फिर आप लोगों को मतलब करोड़पति बना दूंगा। दुनिया तो मैं बदलूंगा, लेकिन मैं चाहता हूँ दुनिया बदले लोगों को आत्मनिर्भर बनाने में और लोग जाने कि एक अच्छा वाइस डिसीजन कैसे लें मार्केट में। और थोड़ा सा एक एरियल व्यू कहते हैं ना इंग्लिश में, एक ऐसी सोच, एक ऐसा नज़रिया जिससे आप सारी चीज़ों को एक साथ देख पाएँ, समझ पाएँ, दुनिया भर में क्या चीज़ें हो रही है, मार्केट में क्या उसका इम्पैक्ट हो रहा है। थोड़ा business का भी सेंस इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। बहुत कुछ है अभी एजेंडा, धीरे धीरे सारे पत्ते खोलते हैं और बने रहिए दोस्तों, बने रहिए, मज़ा बहुत आएगा, ठीक है। साइनिंग ऑफ, चलो बाय बाय।